मैं doctor Mayank Kumar Rai, professor and head Krishi Vigyan Kendra, Gautam Buddh Nagar से हूँ और आज हम NIOS के स्टूडियो में इस पे बात करने जा रहे हैं मधुमक्खी पालन में नाशीजीव प्रबंधन कैसे किया जा सकता है। मधुमक्खी पालन एक बहुत ही अच्छा व्यवसाय है और इसमें अगर हम सावधानी न रखें तो इसके लाभ के साथ साथ अगर थोड़ी सी बस असावधानी हो और हम उस पर जो है देख रेख न रखें तो हमें नुकसान काफ़ी हो जाता है। इस वजह से जो है जो उसके जो विभिन्न चरण हैं जो मधुमक्खी पालन में उसकी जो बीमारियाँ हैं, उसके जो कीड़े हैं, वायरस द्वारा लगता है, कुछ बैक्टीरिया द्वारा लगता है, कुछ जो है जंगली जानवर उसको नुकसान पहुंचाते हैं। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें हैं, कुछ माइट्स भी लग जाते हैं। तो इस तरह से बहुत सारी जो चीज़ें हैं उस पर हम कैसे ध्यान दें, इसके लिए जो है हम इस पर आज NIOS के स्टूडियो में चर्चा करने जा रहे हैं और आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूँ। पहली चीज़ ये है कि हम थोड़ा सा कैटेगराइज करेंगे कि कौन-कौन सी समस्याएँ आती हैं। कीड़े के रूप में आता है तो सबसे पहले मधुमक्खी पालन में एक वैक्स माथ होता है जिसको कि मोमी पतंगा बोलते हैं, वो नुकसान पहुंचाता है। इसके अलावा बैक्टीरिया द्वारा जो बीमारियां होती हैं, अमेरिकन फाउल ब्रूड होता है, यूरोपियन फाउल ब्रूड होता है, चाक ब्रूड होता है, स्टोन ब्रूड होता है। इस तरह की बहुत सारी जो है बीमारियां बैक्टीरिया द्वारा फैलाई जाती हैं। वायरस द्वारा जो होती हैं बीमारियां, वो थाई सैक ब्रूड है, सैक ब्रूड है, कश्मीर भी वायरस है, इस तरह की चीज़ें आती हैं। दो तीन तरह के माइट्स बहुत सारे लगते हैं इसमें, जैसे कि एक बेरोवा माइट्स है, एक जो है एकेरेना माइट्स है, एक ट्रोपिलोप्स माइट्स है। ये तीन तरह के जो है माइट्स भी लगते हैं। और चौथी तरह का है जो हम साधारणतया हम लोग देखते हैं कि भालू उसको नुकसान पहुंचाता है, बंदर उसको नुकसान पहुंचाता है मधुमक्खी पालन को। हमारे साथ उसके साथ साथ जो है चींटा नुकसान पहुंचाता है, ततैया का आप नाम सुने होंगे, ततैया नुकसान पहुंचाते हैं, चिड़िया है, मेढक है, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें नुकसान पहुंचाते हैं। और जो हम जो आप हमेशा जो हमारे सामने जो चित्र है उसमें आप देखना चाहेंगे कि स्वस्थ शिशु कैसे, और जनरली जो है जो नुकसान की अवस्था होती है वो स्वस्थ शिशु में ज़्यादा होती है, और उसके बाद जब उसके प्रौढ़ कीट आते हैं या उसके जो लार्वा आते हैं या उसके जो प्यूपा आते हैं उसमें थोड़ा बहुत नुकसान उसमें भी होता है। इसलिए जो है लार्वा एक अंडे से लेकर के और प्रौढ़ तक जो है बहुत तरह बहुत सारे तरह की समस्याएं आती हैं। इसलिए जो है हम अगर विभिन्न चरणों में इस पर ध्यान नहीं देंगे तो हमेशा इसमें हमको नुकसान होता है, और जो मुझे जो आपको लाभ होने वाला है उसका हमको नुकसान के रूप में प्राप्ति होती है और हमारा सारा जो मौन वंश है वो नुकसान ख़त्म हो जाता है। दूसरे जो हम सबसे पहले हम यूरो अमेरिकन फाउल ब्रूड और उसकी बात करते हैं। ये फोटोग्राफ से आप समझ में आएंगे कि किस तरह से ये अलग-अलग तरीके से नुकसान पहुंचाते हैं। इस पर हम आगे विशेष रूप से चर्चा करना चाहेंगे।
सबसे पहले यूरोपियन फाउल ब्रूड में जो है क्या होता है कि शिशु कोष्टकों में जो रोग जो हमने बताया सबसे पहले आपको कि शिशुओं में ही ये सबसे पहले पहले बीमारी होती है। शिशु कोष्टकों में रोगग्रस्त जो शिशु होते हैं अपने नियमित स्थान से कुछ हटे हुए होते हैं, जो उनका फिक्स स्थान होता है उससे वो जब बीमार होते हैं तो उसके बाद वो हट जाते हैं अपनी जगह से। और प्रभावित शिशु जो है चार से पाँच दिन की आयु में ही छल्लेनुमा अवस्था में पहुँच जा ही मर जाते हैं। उनको एक दूसरे का छल्ला बन जाता है और वो जो जो बीमारग्रस्त होते हैं वो जो है मर जाते हैं। और एपिस सेरेना में अधिकतर प्यूपा और कभी कभी प्री प्यूपा अवस्था में भी मरते हैं, जो कि मतलब जो है जैसे कई तरह की जो मधुमक्खियों की जो प्रजातियां हैं उसमें एपिस सेरेना जो एक प्रजाति है उसमें कभी कभी प्री प्यूपा स्टेज में ही, जो प्यूपा स्टेज से पहुंचने से पहले ही जो है शिशु मर जाते हैं। इस तरीके से जो है इसको जो है वो करें। शिशु का जो रंग होता है ना, अगर आप देखेंगे शिशु का जो नॉर्मल रंग होता है उससे जो है रंग सफ़ेद से बदलकर पीला हो जाता है। शिशु का नॉर्मली जो रंग रंग होता है सफ़ेद होता है, लेकिन अगर इस बीमारी से ग्रस्त हो जाता है शिशु मधुमक्खी मधुमक्खी का तो वह जो है पीला पड़ जाता है और सूखने पर जो है रबड़ के जैसे हो जाता है ये। इसलिए जो है इस पर हमको विशेष ध्यान देने की ज़रूरत होती है। और सड़े शिशुओं से जो शिशु में जो बीमारी हो जाती है उसमें जो है खट्टी गंध आने लगती है। जब आप मधुमक्खी पालन जिस एरिया में किया जा रहा है उस एरिया में अगर आप घूमेंगे, अगर जाएंगे, अंदर प्रवेश करेंगे तो आपको खट्टी गंध आ रही होगी, जैसे खड़ा खट्टा खट्टा मट्ठा मट्ठा होता है, छाछ होता है, उस तरह की गंध आने लगती है। तो आप इससे समझ जाएंगे कि इसमें फाउल ब्रूड बीमारी हो चुकी है। रोग की जो गंभीर अवस्था अगर आ जाती है तो उसमें अवस्था, उस अवस्था में खुले व बंद शिशु कोष्ठक बिखरे दिखाई देते हैं तथा मौन वंशों में कमेरी मधुमक्खियों की संख्या भी कम हो जाती है, जो कि एक तरह से हम कह सकते हैं कि पॉपुलेशन जो है उस मधुमक्खी के बक्से में या अलग-अलग जो फ्रेम होता है उसमें संख्या धीरे-धीरे कम होने लगती है। यह जो है मेन इसके लक्षण होते हैं। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, कैसे इसको हम कंट्रोल करेंगे? मौन वंशों को जो चीनी का घोल हम खिलाकर तथा दूसरे मौन वंशों से ब्रूड की चौखटें और कमेरी मधुमक्खियों को देकर सशक्त बनाए रखते हैं। कुल मिलाकर के हमारा जो यह टारगेट होता है कि अगर बीमारी हो गई तो उस बीमार बीमार जो है जो छत्ते होते हैं उनको पहले तो एक हटा दें अगर हमें समझ में आ रहा है तो। और दूसरी चीज़ ये है कि इनकी जो टोटल जो पॉपुलेशन है और जो मधुमक्खी के जो छत्ते हैं उसमें अलग-अलग जो फ्रेम रखे हैं, एक तरह से स्वस्थ फ्रेम रखें और जो पुराने जो फ्रेम हैं जो बीमारग्रस्त हैं उनको हटा करके जला दें हम। और नई जो नई मधुमक्खियाँ हैं उसमें हम अच्छी तरीके से उनको भोजन और अगर ज़रूरत हो तो आर्टिफिशियल भोजन देते हैं, तो उसमें हम बहुत अच्छी तरीके से उनका उनको सशक्त बनाए रखेंगे। तो जो स्वस्थ अगर होंगे तो फिर उसमें कोई बीमारी आगे नहीं होगी। स्वस्थ मौन वंशों को भी अलग कर दें। अगर जैसे जो बीमारी हो गई है किसी छत्ते में तो उसको जो है जो स्वस्थ हैं उसको अलग कर दें और रोगग्रस्त को अलग करके और उसको नष्ट कर देना चाहिए।
अगर इस तरह की जो है बार बार बारंबार परंपरा आ रही है और आप देख रहे हैं कि यह बीमारी बार बार आ रही है, तो हम उसको जो नए मधुमक्खी वंश हैं उनको नई रानी देना चाहिए और पुरानी रानी को हटा देना चाहिए। इसलिए रोग के जो प्रसार के जो कारण हैं उसमें विशेष रूप से अगर हम ध्यान देते हैं तो हमको लगता है कि इस पर हम कंट्रोल कर सकते हैं। यूरोपियन फाउल ब्रीड के अलावा एक फाउल बीमारी और होती है जो अमेरिकन फाउल ब्रीड बोलते हैं, जिसमें थोड़ा सा उसमें डिफरेंस होता है। बंद शिशुओं की जो टोपी होती है वो मटियाले रंग की हो जाती है, जो ऊपर उसका कवर होता है, हेड होता है एक तरह से कह सकते हैं, और गहरे रंग की सिकुड़ी तथा छिद्रित हो जाती है। शिशु प्रारंभिक प्यूपा इसमें भी होता है, वही प्री प्यूपा स्टेज में इसमें भी मरते हैं, थोड़ा बहुत इसमें डिफरेंस होता है। और शिशुओं में सब रंग सफ़ेद से हल्का भूरा हो जाता है, जैसे उसमें हमने बात किया उसमें शिशुओं का रंग पीला पड़ जाता है, लेकिन इसमें क्या होता है थोड़ा सा डिफरेंस यह है कि इसमें हल्का भूरा हो जाता है, गहरा भूरा हो जाता है और अंत में काला हो जाता है। तो उसमें हम पीला पड़ता है और इसमें जो है यूरोपियन फाउल ब्रीड में आपने देखा कि शिशु का रंग बीमार होने के बाद पीला पड़ जाता है और इसमें जो है हल्का भूरा, गहरा भूरा या अंत में काला पड़ने की संभावना होती है और संभव होता हो जाता है। अमृत शुष्क कोष्ठों में सीधी अवस्था में होते हैं, यह कोष्ठ में सीधी अवस्था में होते हैं ये हमेशा। इस तरह से इसको जो है हम कंट्रोल कर सकते हैं। मृत शिशु जो होते हैं सूख कर काले या गहरे भूरे रंग के सख्त परत स्केल में बदल जाते हैं। इसमें एक तरह से मोटी पपड़ी टाइप की पड़ जाती है और ये बहुत ही खतरनाक बीमारी है, इसको जो है हम कंट्रोल करना बहुत ही आवश्यक होता है। सड़े हुए जो शिशु होते हैं कोमल व चिचू चिपचिपे हो जाते हैं तथा सड़े मांस जैसी बदबू आती है। उसमें हमने बताया उसमें भी बदबू आती है, जैसे कि छाछ होती है उस तरह की बदबू आती है जैसे, लेकिन इसमें क्या होता है इसमें सड़े मांस की जैसे बदबू आने लगती है और चिपचिपे हो जाते हैं। सड़े हुए शिशु को एक तिल्ली की सहायता से खींचा जाए तो दो से तीन मीटर लंबा हो जाता है। एक तरह से उसमें हम कह सकते हैं कि इलास्टिसिटी या उसमें जो खींचेंगे तो थोड़ा सा उसकी लंबाई बढ़ जाती है और उसमें चिपचिपापन हो जाता है। यह जो है मेन पहचान इसकी होती है। इसमें जो है सूखे स्केल अल्ट्रावायलेट जो प्रकाश होता है तेज़ चमक पैदा करते हैं तथा सूखे स्केल को छः बूंद गर्म दूध से अगर इसको कंट्रोल किया जाए, सूखे जो इसका इसका स्केल हमने जो बताया उसको अगर बूंद गर्म गर्म दूध से अगर चौहत्तर डिग्री पचहत्तर डिग्री सेल्सियस का अगर दूध हो उसके हिसाब से अगर हो तो उससे हम इसको साफ़ किया जा सकता है इसको। और एफ एफ बी जो कारक होते हैं, जो सकाणु के स्पोर होते हैं, सकाणु कोश हैं, उसमें सूक्ष्मदर्शी के से की सहायता से हम इसको चेक कर सकते हैं कि इसमें कि कितने जो है बीमारी के किस तरह के लक्षण हैं और इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। इसके अलावा जो दो बीमारियां हमने जो बताया, यूरोपियन फाउल ब्रूड और अमेरिकन फाउल ब्रूड के अलावा चाक ब्रूड भी एक बीमारी होती है। चावल ब्रूड का जो है आप देख सकते हैं इसको कि किस तरीके से इसमें बीमारी के लक्षण आ रहे हैं।
और जो इसके बीमारी के लक्षण होते हैं, जो प्रायः तीन से चार दिन के कमेरी व नर मधुमक्खियों के शिशु फफूंद से ग्रस्त हो जाते हैं, जो एक तरह से इसमें फंगस के द्वारा इसमें ग्रस्त हो जाते हैं और शिशु जो है शुरू शुरू अवस्था में ही इसमें मर जाते हैं। और शुरू में जो शिशु कोष्ठ के आकार में समान समान रूप से फूल जाते हैं और सफ़ेद फफूंद से ढककर मर जाते हैं। जैसे आप देखे होंगे जूते में या बहुत सारी चीज़ों में आप देखे होंगे सफ़ेद जब फंगस लग जाता है तो सफ़ेद सफ़ेद जो है उस पर जो है आकार सफ़ेद सफ़ेद जो है धब्बे वो बन जाते हैं, स्ट्रक्चर बनता है, मतलब रचनाएँ बन जाती हैं और फंगस लग जाता है, जो हम कहते हैं कि फंगस लग जाता है। इसमें भी शिशुओं पे ही के ऊपर ही फंगस लग जाते हैं। और जब मृत्यु शिशु को जो है सूख कर सख्त और चाक जैसे सफ़ेद लगते हैं, जिसे लगता है कि चॉकलेट है, चाक चाक पाउडर आप देखे होंगे, उस तरह से जो है हो जाते हैं थोड़े दिन में। और उसके बाद कुछ दिनों के बाद जा कर के ये तीन से चार दिन पाँच दिन के बाद जो है ये काले रंग में परिवर्तित हो जाते हैं। इसके लिए रोकथाम हम कैसे कर सकते हैं? मौन गृह में अधिक से अधिक नमी होने दें। जैसे इसमें कभी भी हम देखेंगे, कभी भी जो है गर्मियों में खासकर ये समस्या होती है, तो हम इसमें नमी की पर्याप्त मात्रा होनी चाहिए। और आसपास जो है जो मौन वंश है, जहाँ मौन मधुमक्खी का जो पालन कर रहे हैं, उस मधुमक्खी पालन में जो है आपको ध्यान रखना है कि साफ पानी मधुमक्खी मधुमक्खी पालन जहाँ भी करें, अगर बाग बगीचे में है या कहीं भी है, खेत में है, तो उसके आसपास जो है साफ़ पानी जो है होना चाहिए, जिससे कि मधुमक्खियाँ जो हैं वहाँ से साफ़ पानी ले करके और उसमें अपनी अपने हिसाब से और टेम्परेचर बढ़ाए, मेंटेन किया रहें। जनरली क्या होता है मधुमक्खी पालन में कि जो गर्मियों में खासकर यह होता है, इनको बहुत अच्छी तरीके से विकसित होने के लिए मधु मधुवंश का जो मधुमक्खी पालन के जो बक्से होते हैं उसमें बत्तीस से पैंतीस डिग्री टेम्परेचर होना चाहिए। लेकिन इसमें अगर इसका टेम्परेचर बढ़ जाता है, खासकर जो है गर्मियों में बढ़ता है टेम्परेचर और सर्दियों में घट जाता है टेम्परेचर, तो इसको मधुमक्खियों में अपनी एक स्टाइल होती है कि इससे ये टेम्परेचर को मेंटेन करती हैं। और इसीलिए कहा जाता है कि सर्दियों में सुबह सुबह मधुमक्खी के जो बक्से होते हैं उनको नहीं खोलिए, और गर्मियों में दो बजे के बाद, तीन बजे के बाद या बारह बजे के बाद जब बहुत ही अत्यधिक गर्मी बढ़ जाती है, उस समय टेम्परेचर जब बढ़ जाता है तो उसमें मधुमक्खी के जो छत्तों को छेड़ना नहीं चाहिए, नहीं तो ये डंक मार सकती हैं। और इससे क्या होता है क्या है कि टेम्परेचर जो है मेंटेन जो किए रहती हैं वो डिस्टर्ब हो जाता है और उसके वजह से इसमें समस्याएं आ जाती हैं, जो जो कि चाक ब्रूड में भी इसको मदद करती है बीमारी होने में। रोग अवरोध अवरोधक मौन वंशों की संख्या बढ़ावें। किसी अगर मौन वंश में रोग लग गया है तो स्वस्थ मौन वंश जहाँ भी हो वहाँ से लाइए, और जब आपको पता हो कि यहाँ बीमारियाँ फैली हुई हैं या कुछ प्रॉब्लम पहले से है तो वहाँ से कतई जो है मौन वंश आपको ला करके उसको पालने की कोई आवश्यकता नहीं है। और ये जनरली जो है वयस्क मधु मधुमक्खियों में भी ये बीमारी हो जाती है।
इसके अलावा इन तीन बीमारियों के अलावा एक चौथी बीमारी होती है नोसीमा। नोसीमा जो है, इसकी जो, इसका जो लक्षण है, इसमें हम इसके लक्षण पे हम बात करेंगे तो मधुमक्खियों में जो यह बीमारी फैलती है तो इसका जो मधुमक्खियों का जो होता है पेट फूल जाता है, साथ ही उन्हें पेचिश हो जाती है। जैसे हम कहते हैं कि जो है बहुत सारा जैसे एक तरह से लूज मोशन या इस तरह का हो जाता है, तो मधुमक्खियों में भी इस तरह की चीज़ें होती हैं कि उनका पेट फूलता है और पेचिश हो जाती है। मधुमक्खियों के जो पंख होते हैं वो टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं, विकृत हो जाते हैं और मौन वंश में जो अधिक अथवा मौन वंश के आसपास घास पर रेंगती होती है, जब उनके पंख में जो है बीमारी जब फैल जाती है तो क्या होता है कि आसपास जो है ये रेंगती हुई मिलती हैं। और जब मधुमक्खी बक्सों के आसपास मधुमक्खियाँ रेंगती हुई मिलें तो आप समझ लीजिए कि इसमें जो है नोसीमा नामक बीमारी हो चुकी है। इसलिए जो है और इसके साथ साथ छत्तों में एलाइटिंग वार्ड या मौनगृह के अन्य भागों को पीले रंग के मल में छिट्टे भी नजर आते हैं। तो इस तरीके से हम इनको जो है कर सकते हैं, इसकी पहचान किया जा सकता है। अगर रेंगती हुई मधुमक्खी मिले तो आप निश्चित नोसीमा लक्षण, उसमें नोसीमा बीमारी के लक्षण आ जाते हैं। साथ ही जो नर्स मधुमक्खियाँ होती हैं उसकी जो हाइपोफेरेंजियल ग्रंथियाँ होती हैं एक जो है, जिससे कि बहुत सारे क्रियाशील क्रिया करने के लिए वो जिम्मेदार होती हैं, वो भी जो है काम करना बंद कर देती हैं और शिशुओं को पालना भी बंद कर देती हैं। ये बीमारी होने के बाद ही शिशुओं को पालना बंद कर देती हैं और संग्रह का काम भी और ज़्यादा से ज़्यादा संग्रह का काम शुरू कर देती हैं। तो जब हमारा शिशु जब कमज़ोर हो जाता है, शिशु को पालना बंद कर देती हैं, शिशु को भोजन नहीं मिलना बंद हो जाता है, तो हमारा अपने आप मधुमौन वंश कमज़ोर हो जाता है। और इसके अलावा नोसीमा बीमारी के में एक और समस्या आती है कि जब जो नोसीमा बीमारी होने के बाद जो रानी जो है अंडे देना बंद कर देती है, जो कि दो से ढाई हज़ार तीन हज़ार अंडे तक प्रतिदिन दे रही होती है, वो धीरे धीरे अंडे देना बंद कर देती है और मौन वंश हंड्रेड परसेंट कमज़ोर हो जाता है। और इसकी जो जो बढ़ने की जो क्षमता होती है, जब अंडा ही नहीं मधुमक्खी रानी मक्खी देगी तो इसकी पूरी जो है मौन वंश कमज़ोर पड़ने लगता है और प्रजनन दर कम हो जाती है। इस वजह से ये बहुत सी सारी समस्या इसमें नोसीमा बीमारी से आ जाती है। इसका उपचार कैसे करते हैं, जैसे कि मैंने बताया आपको कि सर्द ऋतु में मौन वंशों को पर्याप्त मात्रा में भोजन दें तथा सुदृढ़ बनाए रखें। इसके लिए जो है आप इसमें जो है हमेशा दें कि उन्हें कभी भी भोजन की कोई कमी नहीं होनी चाहिए। और मौन वंश को खुले धूप वाले स्थान में रखें। जैसे अगर सर्दियों में इसमें बीमारी के लक्षण आ रहे हैं तो एक तो बीमारग्रस्त उसको हटा दें और इनको खुले धूप में रखें जहाँ पे थोड़ी सी बहुत धूप मिले इसको। और पहले भी हमने जैसे बताया कि आप स्वच्छ पानी का प्रबंध और ताज़े पानी का प्रबंध अवश्य करें, इससे जो है ये बीमारी को दूर करने में आसानी रहेगी। इसके अलावा हम पांचवी बीमारी की बात करेंगे मधुमक्खी में, तो एक एमीबा नाम की बीमारी होती है। एमीबा एक प्रोटो, प्रो, प्रोटोजोआ होता है, उसकी वजह से बीमारी आ जाती है। एमीबा की वजह से मधुमक्खियों के शरीर में जो है उसके अंदर ये पनपता है, शरीर के अंदर घुस जाता है ये प्रोटोजोआ तथा इसके मल के साथ बाहर आ जाता है। जब भी वो मधुमक्खियाँ जो मल निकालती हैं उसके साथ ये बाहर आता है अमीबा।
इस प्रकार अमीबाग्रस्त मधुमक्खी के मल से इस रोग का संक्रमण अन्य मधुमक्खियों में भी फैलता है। एक दूसरे से, एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे, और पूरा एक तरह से मौन वंश उस मधुमक्खी के छत्ते में फैल जाता है। और अगर हम इसमें सावधानी न रखें तो ये पूरा जो उस इलाके में जो भी मधुमक्खियाँ होंगी उसमें भी ये फैल जाता है। इसलिए इस पर बहुत ही ज़्यादा जो है ध्यान रखने की ज़रूरत पड़ती है, जो कि जैसा कि हम फोटोग्राफ से देख सकते हैं। इसके अलावा जो है सबसे इम्पॉर्टेंट है जो हमने बताया कि आपको जो है तीन से चार तरह की जो माइट्स जो लगती हैं, सबसे इम्पॉर्टेंट माइट्स होती है वेरोआ माइट्स होती हैं, दूसरी होती है ट्रोपिलेप्स माइट होती है और तीसरा होती है एकेराइन माइट्स होती है। इन तीनों माइट्स के में जो है का अलग अलग होता है और जो कभी-कभी नब्बे प्रतिशत तक जो है बहुत पुरानी बीमारी ये भी हो चुकी है। और ख़ासकर जो उत्तर भारत में जो यह माइट्स जो है एक, एक तरह का जीव होता है, इसके वजह से जो है नब्बे प्रतिशत तक जो है मौन वंश जो है कहीं कहीं पे नुकसान हो जाता है पूरा। और तो इसलिए जो है इसको जो है कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। तीनों जो है माइट्स का थोड़ा-थोड़ा डिफरेंस है इसमें। मधुमक्खी वंश के तलपट की खुरचन में वयस्क माइट देखा जा सकता है। जब भी आप माइट्स जो है इसका जो, जो हम फ्रेम लगाते हैं, जैसे एक बक्से में जैसे दस फ्रेम होता है, तो दस फ्रेम में जो सबसे नीचे जो पोर्शन होता है जिसको हम बेस कह सकते हैं, तलपट कह सकते हैं, उसमें जब हम खुरचेंगे तो खुरच करके देखेंगे तो उसमें आपको माइट्स जो है देखे जा सकते हैं। और ये यत्र तत्र ब्रूड जो बीच बीच में खाली रहती हैं उसमें ये पाले पाए जाते हैं। जैसे कहीं गैप हो, कहीं कुछ छेद हो, कहीं कुछ कटा हुआ हो, तो उसमें ये आपको माइट्स मिल जाते हैं। मधुवंश के सामने मृत लार्वा प्यूपा गिरे हुए दिखाई देते हैं। जैसे आप माइट्स जब लग जाता है तो आप उसमें लार्वा और प्यूपा जो है आपको अलग-अलग से गिरे हुए और मरे हुए दिखाई देंगे। ये माइट्स के लगने के बाद होता है। और कुतरे पंख और पैर वाली जो मधुमक्खियाँ होती हैं, जो नर और मादा होती हैं, दिखाई देती हैं, जो खुद कुछ जैसे माइट्स लगने के बाद क्या होती है, जब उड़ा, अपना उड़ान लेती हैं, जब वो मधु इकट्ठा करने जाती हैं, मतलब पराग इकट्ठा करने जाती हैं, तो कुछ दूर उड़ करके जो है वो गिर जाती हैं। तो ये एक तरह से माइट्स जो है इनके शरीर के अलग-अलग जगहों पे चिपक जाती हैं और इससे जो है इनको काफ़ी नुकसान होता है। इसके अलावा जो है असाधारण रूप से छोटे उदर की मधुमक्खियों में ये मधुमक्खियाँ दिखती हैं। माइट्स जब हो जाती हैं तो उनका विकास रुक जाता है और जब विकास रुक जाता है तो छोटे उदर की जो पेट उनका होता है या जो उनका बीच का जो पोर्शन होता है वो जो है छोटी-छोटी दिखाई देने लगती हैं। और खाली कोष की जो दीवार होती है उस पर सफ़ेद धब्बा दिखने लगता है। खाली कोष की दीवार पे सफ़ेद दिखने लगे तो अब समझ लीजिए कि माइट्स का पूरा प्रकोप बहुत ही अच्छी, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में हो सकती है, हो गया है। कुछ जातक जो प्री प्यूपा की स्थिति में होते हैं, लार्वा जो होते हैं प्री प्यूपा की स्थिति में, वो मर जाते हैं। जो सैक ब्रूड का जिसे लगेगा आपको, जिसे माइट्स लगेगा तो आपको लगेगा कि सैक ब्रूड बीमारी नाम का जो है उसमें बीमारी हो गई है, जो कि बैक्टीरिया से होती है, जबकि ये होता है कि माइट से, और आपस में कन्फ्यूजन होता है, तो दोनों के थोड़ा सा सिम्टम में, दोनों के लक्षण में थोड़ा बहुत अंतर इसमें होता है। इसका हम प्रकोप कैसे, इसका हम रोकथाम कैसे करेंगे? रोकथाम करने के लिए क्या है कि जैसे ही वेरोआ माइट का पता चलता है, ऐसे पशु वंश को स्वस्थ मधुवंश से अलग कर देना चाहिए। क्यों? इसका जब अलग कर देंगे तो उसमें क्या होगा कि जिसे जिसमें माइट्स लगा हुआ है, जिसके शरीर पे, मधुमक्खियों के शरीर पे जिस जिस मधुमक्खी के बक्से में माइट्स लग गया है, वो धीरे धीरे क्या होगा कि अगल बगल में भी फैलने लगता है। तो उसको हम क्या करेंगे कि सबसे पहले उसको हम अलग करेंगे। और उसके अलावा अगर सपोज के लिए कि दस फ्रेम हमने रखा हुआ है, उस दस फ्रेम में किसी दो फ्रेम में माइट्स लग गया, तीन फ्रेम में माइट्स लग गया या नीचे अगर फैला हुआ है, तो उन फ्रेम को निकाल करके हम उसको जला देना चाहिए। साथ ही बेरोवाग्रस्त मधुवंश वाले मधुबन से अपने मधुबन को दूर कर देना चाहिए। अगर यह संभव हो तो अगर मान लीजिए सौ बक्से आपके, सौ बक्से आपने रखा हुआ है और हर बक्से में दस दस फ्रेम आपने बना रखा है और आपका जो मधुवंश है वो इतनी स्ट्रांग है, बहुत ही मजबूत है और बहुत अच्छा मधु का उत्पादन उसमें से हो रहा है, और किसी एक या दो या तीन बक्से में माइट्स का प्रकोप हो जाता है, तो आपको तत्काल वहाँ से उसको कम से कम जो है दो किलोमीटर तीन किलोमीटर की दूरी पे उसको ले जाकर रखना चाहिए और उसको छांट लेना चाहिए और उसमें भी बक्सों जो उसमें जो फ्रेम है उसको निकाल करके हटा देना चाहिए। साथ ही एक चीज़ और इसमें बहुत ही साधारण है, बहुत ही आराम से इसको किया जा सकता है, वह यह है कि जो आटा है हमारा, गेहूँ का जो आटा है, उसको दस पंद्रह ग्राम ले लेते हैं और एक बक्से में उसको छिड़क देते हैं। और गेहूँ आटा मधुमक्खियों और छत्तों पर जो है दस दिन के अंतराल पर छिड़कना चाहिए। कम से कम दस दिन के अंतराल पर अगर छिड़केंगे तो वो इफ़ेक्टिव होता है। और आटा जो है, जो गेहूँ का जो आटा है, वो मधुमक्खी के जो है जो पैर होते हैं, टार्सस होते हैं एक तरह से, उस टार्सस से चिपक जाता है और उसकी पकड़ को ढीली कर देता है। वो जो माइट्स होता है उससे वो अलग हो जाती है। और माइट्स जब मधुमक्खी के शरीर से जो चिपकी हुई होती है वो आटा के संपर्क में आने के बाद वो वहाँ से हट जाती है। इस तरीके से हम बहुत सारे कंट्रोल, और उसके बाद उसको फिर साफ़ करके हम उसको निकाल सकते हैं। इस तरीके से हम उसको कंट्रोल किया जा सकता है। इसके अलावा जो हमारे पास कुछ स्थानीय उपचार भी हैं। स्थानीय उपचार यह है कि बहुत सारे पौधे ऐसे उपलब्ध हैं जिनकी सूखी पत्ती का धुआं जैसे हम करते हैं। मधुमक्खी मधु मधुमक्खी पालन में क्या होता है कि जब हम कुछ बीमारियां होने लगती हैं, कुछ कीड़े आने लगते हैं, कुछ और असामान्य स्थिति पैदा होने लगती है, तो हम कुछ पौधे ऐसे हैं जिनकी हम जिनके जिनकी पत्तियों का अगर हम धुआं बना करके उसको उसको वहाँ पे जला करके और धुआं करें तो उसमें बहुत सारा जो है कंट्रोल किया जा सकता है। जैसे उसमें माइट माइट भी जो है भाग जाते हैं और उसमें काम करता है। जैसे कि तंबाकू है, तंबाकू के भी पत्तियों को, उसकी चीज़ों को फूल उसका धुआं बना करके और हम उसको प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा जो मेंथाल है, मेंथाल का भी हम प्रयोग कर सकते हैं, उसको जला करके और उसके जो है धुएँ से इसको हम भगा सकते हैं। मेंथाल प्रजाति के अलावा जो पुदीना है, पुदीना को भी हम उसको कर सकते हैं। साथ ही जो लौंग है, चीनी है, रानी का जो मिश्रण है, कुकुरमुत्ता का जो अर्क है, नीम का निम्बडीन है का घोल भी हम प्रयोग कर सकते हैं। जैसे नीम की पत्तियों को इकट्ठा करने, नीम के जो बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं, निबोली आती है, चाहे नीम की जो छाल होती है, नीम की पत्तियाँ होती हैं, उसको जला, उसको पकड़ कर, उसको ले करके जला करके और एक या दो जगह जो है हम अगर इसको जला करके उसमें धुआँ करें तो काफ़ी इसमें कंट्रोल किया जा सकता है। इस तरीके से बहुत सारा जो है हम वो कर सकते हैं। इसके अलावा जो है हमारे पास कुछ रासायनिक उपचार हैं जिसको कि बिना एक्सपर्ट के हम इसको प्रयोग नहीं करेंगे और नहीं करने की सलाह दी जाती है। तो मधुमक्खी पालन अगर आप कर रहे हैं और कुछ अगर आपको केमिकल्स की ज़रूरत पड़ती है, मान लीजिए अगर लगता है कि मजबूरी है कि केमिकल्स का हम इसको प्रयोग कर सकते हैं, तो उसके लिए जो है हम रासायनिक उपचार के रूप में फोकलेक्स का प्रयोग कर सकते हैं, स्ट्रिप होता है उसका, मेंथोल का भी प्रयोग कर सकते हैं, थाइमोल का भी प्रयोग कर सकते हैं, इसके अलावा एक्जेलिक एसिड का प्रयोग कर सकते हैं, फार्मेल्डिहाइड का प्रयोग कर सकते हैं, नेफ्थलीन का प्रयोग कर सकते हैं, फिनोथाइजीन का प्रयोग कर सकते हैं। कितनी मात्रा में एक्जेलिक एसिड है उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ों का जो है हम प्रयोग करके, और लेकिन जब तक हमारे पास एक्सपर्ट इस विषय का मौजूद ना हो तब तक हम इस पर जो है इसका प्रयोग करना नहीं, प्रयोग करने के लिए सलाह नहीं हम देते हैं, क्योंकि अगर आप प्रयोग करते हैं तो जो मधु इकट्ठा होता है उस मधु में जो है इसका कुछ ना कुछ जो है जो साइड इफ़ेक्ट है, चाहे उसका रेजिडुअल इफ़ेक्ट है, वो जा जा सकता है और इससे हम आपको, इससे हमको आपको काफ़ी आपके जो मधु है उसकी क्वालिटी गिर सकती है। और इसमें जो है कभी कभी क्या होता है कि ज़्यादा मात्रा में अगर आपने क्वांटिटी ज़्यादा कर दी तो इससे मधुमक्खियों के लिए भी नुकसान हो जाता है, मधुमक्खियाँ भी इससे बड़े बड़े पैमाने पर मर सकती हैं। और इसके अलावा जो हमने जो चर्चा की आपसे कि कुछ जो है इसमें चिड़िया जैसे है, चिड़िया का हमारा कंट्रोल बहुत ही आवश्यक है। चिड़िया जो है इसको नुकसान पहुंचाती है। इसके अलावा मेढक है, मेढक मेढक भी नुकसान पहुंचाता है। तो और मेढक के अलावा छिपकली है, चाहे चीता है, बर्र है, ततैया जिसको बोलते हैं वो है, हाथी है, भालू है, बंदर है, इससे भी इसको काफ़ी नुकसान पहुंचाता है। तो अगर हम मधुमक्खी पालन जहाँ कर रहे हैं, जिस इलाके में कर रहे हैं, जिस जगह पे कर रहे हैं, अगर हम उसकी बैरिकेटिंग कर दें, उसकी बाउंड फेंसिंग कर दें, तो वहाँ पे जो इस तरह के जो जानवर हैं वो नहीं पहुँचेंगे और हम इसकी रखवाली भी करते रहेंगे। तो ये मुझे लगता है कि काफ़ी जो है आप इससे रोक सकते हैं और उससे समस्या जो है आने वाली है वो रुक सकती है। इसके अलावा बहुत सारी जो है, जो हमने बताया कि जैसे आप सपोज करिए कि इसमें इसके अलावा भी जो समस्या आती है, हमने आपके बारे, आपको बीमारियों के बारे में बताया कि जैसे जीवाणु बीमारी होती है, बैक्टीरिया के द्वारा होती है, वायरस के द्वारा हो जाती है, कुछ जानवर होते हैं उसके द्वारा हो जाती है, कुछ जैसे मोमी पतंगा है, मोमी पतंगा क्या करता है, जिसको कि जो है मोमी पतंगा जो है जा कर के नीचे जो है जो उसके जो तलपट होता है वहाँ अंडा दे देता है, वैक्स माथ जिसको बोलते हैं, वो अंडा दे देता है और उस अंडे से लार्वा बनता है, लार्वे से प्यूपा और प्यूपा से एडल्ट बनता है। इसकी जो पूरी लाइफ साइकिल है, पूरा जो जीवन चक्र है, मधुमक्खी के बक्से में कंप्लीट होती है।
जब वहाँ पे अंडा दे देगा तो अंडे से जब जो है लार्वा निकलता है तो वो क्या करता है कि जो भी हमारा जो फ्रेम है, जो मधुमक्खी, जो मधुकोश कह सकते हैं या मधु, वो अलग अलग जगह पे फैलता है और वहाँ पे इसका लार्वा जो है उसको काटना शुरू कर देता है और एक तरह से जाली जो है, जाली नुमा आकार का बन जाता है बहुत सारा। उसमें नुकसान क्या होता है कि जब उसमें जो है वो वो जाल जो है एक तरह से रस स्राव करते हैं और वो जाल में जो है मधुमक्खी जो है, जो हमारी जो मधुमक्खियाँ जो बाहर जाती हैं पराग इकट्ठा करने, उनके पैरों में, उनके शरीर में जाल लग जाता है और उसका, उनका एक तो क्षमता उसकी प्रभावित होती है और धीरे धीरे जो है हमारा जो अगर एक बक्से में दस फ्रेम है तो दसों फ्रेम जो है नुकसान पहुँचाने, ख़त्म होने लगता है। और उसके बाद फिर जा कर के ये धीरे धीरे पूरे मौन वंश में फैल जाता है और सारा जो है नष्ट हो जाता है। तो वैक्स माथ जो है कीड़े के रूप में ये सबसे इम्पॉर्टेंट है इसलिए जो है इसके रोकथाम के लिए हमको क्या करना चाहिए, इसके रोकथाम के लिए मुझे मैं दो तीन चीज़ें इसमें सजेस्ट कर सकता हूँ कि किसी भी तरीके का कोई भी उल्टा से जो कहीं कट, कहीं कोई नीचे कट हो, कहीं कुछ छेद हो, तो उसको जो जो मधुमक्खियाँ प्रवेश करती हैं उस जगह को छोड़ करके बाकी जितने प्रवेश द्वार अगर बंद ऑटोमेटिक रूप से बने हुए हैं या उसमें किसी तरह के बक्सों में कोई समस्या है तो उसको हमको बंद कर देना चाहिए। किसी भी तरीके से फेविकोल ले लीजिए, उसमें किसी चीज़ का पाउडर वो ले लीजिए, बुरादा ले लीजिए और उसको उसमें मिला करके उस होल को बंद कर देना चाहिए, जिससे कि उसमें जो जो वैक्स माथ है उसके जो कीड़े हैं, जो प्रौढ़ कीट है, जो मादा कीट है, वो प्रवेश न कर पावे। और जब वो प्रवेश नहीं करेगी तो अंडे नहीं दे पाएगी और अंडे जब नहीं दे पाएगी तो उसमें जो है उसके वंश की वृद्धि नहीं होगी। इसलिए इस चीज़ को जो है कंट्रोल करना काफ़ी आवश्यक है। इसके साथ साथ जो है आ, हमारे पास अगर गर्मियों जब आ जाती हैं तो गर्मियों में क्या होता है कि जो हमने बताया कि 32 से 35 डिग्री टेम्परेचर अपने आप मधुमक्खियाँ जो है मेंटेन करती हैं और जो हमारे जो मैदानी क्षेत्र हैं उसमें कभी-कभी टेम्परेचर 45, 46, 47 डिग्री तक जाता है। इसलिए गर्मियों में जो है हमेशा मेंटेन टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए क्या करना चाहिए, कभी भी दो बजे के बाद, एक बजे के बाद उसको छत्ते को एकाएक नहीं खोलना चाहिए, मधुमक्खी बक्से को नहीं खोलना चाहिए। इसके अलावा भोजन की कभी भी कमी हो तो उसको जो है कम पूरा करना चाहिए और ख़ासकर गर्मियों के सीज़न में हम उसको भोजन की कमी को कंप्लीट करते हैं। कैसे? आर्टिफिशियल डाइट दे करके चीनी का घोल देते हैं उसमें जो है, और चीनी के घोल देने के भी एक सिस्टम है, कहीं अनियंत्रित तरीके से चीनी का घोल भी उसमें नहीं दिया जा सकता है, कहाँ देना है कैसे। इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा जो नुकसान पहुँचा रहा है आजकल जो मधुमक्खियों को, वो जो हम रासायनिक दवाओं दवाओं का प्रयोग करते हैं फसलों में, उन रासायनिक दवाओं से हमारी मधुमक्खियाँ बहुत मरती हैं। इसलिए जो है और जो हमारा उत्पादन है वो मधुमक्खियों की वजह से पॉलिनेशन से बढ़ता है। तो जो मधुमक्खी पालन जिस भी एरिया में किया जाता है, वहाँ प्रयास सौ परसेंट यही करना चाहिए कि रासायनिक दवाओं का फसलों में जो प्रयोग हो रहा है, उन फसलों में जो है रासायनिक दवाओं का प्रयोग नहीं करें या बहुत ही आवश्यक हो तब करें। इस तरीके से इन बीमारियों को जो है स्वच्छता से अगर स्वच्छता अगर रखें मधुमक्खी पालन में तो हम बहुत सारा कंट्रोल कर सकते हैं। मैं आज इस कार्यक्रम में आपको मधुमक्खी पालन के विषय में बीमारी, कीड़े और रोग जो भी हैं उसके बारे में बताया। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।